आज के दिन में हम बात करेंगे टीटी एमेल की मार्केट के गिरावट के साथ आज की डेट में 2% की उपर की गिरावट देखने मिले टीटी एमेल में और अपने सपोर्ट लेवल पर आगेन आ चुका स्टॉक इसी लेवल से स्टॉक ने 80 तक का जम दिखाया था 84 तक जाकर फिर महां से सेलिंग प्रेशर आया था जब इस्टॉक ने बांस बैक किया तो एट लिस्ट एटी के उपर इस्टॉक सस्टेन होके आगेर ब्रेक आट दे देता 84-85 के लेवल को तो आपको 100 तक की भी तारगेट उपर की और टीटी एमेल में देखने मिलते लेकिन आगेर इसी लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन दिया है याब इसके इमिजिट सपोर्ट का काम करेगा आगेर 74 के लेवल से 77 तक का जाप दिखाए कल की डेट में लेकिन आपको आप इस रेंज में खरीदारी नहीं करनी है अब अभी आपको खरीदारी करनी है तो 80 के उपर ही करनी है जब 80 का level breakout होता है यहां तक एक jump आके गिरावट डेखने को मिली है तो आप ए लेवाट immediate resistance का काम कर सकते है अभी खरीदारी करना चाते है तो 80 के उपर ही कर सकते है और अगर आप अभी loss में उपर की लेवल पर खरीदारी की विये तो जैसे जो support है 74 का support breakdown हुआ तो फिर 70 तक का भी fall निच्चे के और दिखा सकता है 70 के level से bonds back वनने के संभावना TTML में बनती दिखाई दे सकती है